देखिए बेटा, इस क्वेश्चन में हमसे क्या कहा जा रहा है, हमसे कह रहा है कंडक्टिंग सर्कुलर लूप है, रेडियस are है, करंट I है और कांस्टेंट करंट है। It is placed in uniform magnetic field B naught, uniform magnetic field है B naught, perpendicular to the plane of loop, perpendicular to plane of loop है। The magnetic force acting on the loop, magnetic force on the loop निकालनी है। अब इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको कुछ समझाना चाहता हूँ, यहाँ पे समझिएगा बातों को, क्वेश्चन बहुत आसान लगेगा आपको। मैं कहना चाहता हूँ कि मान लीजिए मेरे पास कंप्लीट सर्कुलर लूप ना होता, सेमी सर्कुलर लूप होता। सेमी सर्कुलर लूप मेरे पास अगर होता तो उस केस में मैं यहाँ बनाता हूँ सेमी सर्कल, ठीक है साहब। सेमी सर्कुलर लूप को मैं अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखता इस तरीके से कि फील्ड जो है वो यहाँ पे इस तरह इनवर्ड होती, मतलब perpendicular to plane of this loop होती, तो इस फील्ड की वजह से ये एक करंट कैरिंग वायर है, मान लीजिए यहाँ करंट जा रहा है आई इस लूप के अंदर ऐसे, ठीक है। ये सेमी सर्कुलर लूप है, ये कोई लूप नहीं है, ये तो जस्ट मैंने डायमीटर दिखाया है, समझ पा रहे हैं आप बात को। तो सेमी सर्कल ही है यहाँ पे जो वायर है, और इसकी रेडियस जो है सपोज कीजिए वो आर है, बाहर मैग्नेटिक फील्ड बी है, और मुझे सेमी सर्कल के ऊपर लगने वाली नेट फोर्स पता लगानी होती तो क्या करता मैं। बात को समझिएगा, बहुत ईजी हो जाएँगे, एक क्वेश्चन में बहुत सारे क्वेश्चन समझ में आ जाएँगे आपको। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ जी, मैं यहाँ पे एक जो है वो वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर देता हूँ एक बार यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से। और मैं यहाँ देख रहा हूँ दो क्वाड्रेंट मेरे दिख रहे हैं मुझे बनते हुए, एक लेफ्ट में एक राइट में। हम यहाँ पे एक छोटा सा एलिमेंट कंसीडर करते हैं, छोटा सा एलिमेंट कंसीडर करते हैं थीटा डिग्री ऊपर, है ना, और इस एलिमेंट का एंगल है डी थीटा, रेडियस हो गई आर अपनी। ये छोटी सी लेंथ जो आप ऊपर देख रहे हैं, इस छोटी लेंथ को बोल देता हूँ मैं that is called D L. और डी एल का मतलब क्या है, that is D L. D L मतलब क्या, डी एल होता है arc length, arc length is arc angle into radius, angle is D theta and radius is R, तो आर डी थीटा। अब हम इस छोटी सी लेंथ पे लगने वाली फोर्स दिखाते हैं। इस छोटी लेंथ पे लगने वाली फोर्स दिखाएँगे तो फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल यूज़ करेंगे, जिसमें कहा जाता है first finger, central finger, thumb को तीनों को एक दूसरे के परपेंडिकुलर प्लेस करो। फर्स्ट फिंगर जो है वो इनवर्ड दिखाओ फील्ड की डायरेक्शन में, सेंट्रल फिंगर की डायरेक्शन में करंट दिखाओ। करंट मान लीजिए जा रहा है इधर नीचे की तरफ, मैंने क्लॉकवाइज करंट दिखा रखा है, तो आप पाएँगे थंब जो है वो ऊपर जाएगा। मैंने कहा first finger inward, central finger इस तरफ, ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में थंब ऊपर की तरफ जाएगा, मतलब जो फोर्स आने वाली है वो ऊपर की तरफ ऐसे आने वाली है, ठीक है जी, रेडियली आउटवर्ड। ये बहुत स्मॉल फोर्स होगी जो इस स्मॉल छोटे एलिमेंट पर लगेगी। अगर मैं ऐसा ही एक एलिमेंट सेकंड क्वाड्रेंट में ले लूँ, same kind of element, identical ऐसा ही एलिमेंट यहाँ ले लिया जाए और वो भी थीटा डिग्री ऊपर ही लिया जाए और वहाँ भी एंगल जो है वो डी थीटा लिया जाए, सेम एलिमेंट लेना है, तो इस एलिमेंट पे लगने वाली फोर्स भी फ्लेमिंग का left hand rule, left hand rule लगाएँगे तो इधर रेडियली आउटवर्ड बाहर की तरफ आएगी, समझ सकते हैं आप लगा के। तो ये फोर्स भी होगी अपनी डी एफ। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो जो डी एफ हमारे को दिख रही है, एक लग रही है इधर ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव एक्स और पॉजिटिव वाई के अलोंग, एक लग रही है इधर पॉजिटिव एक्स और पॉजिटिव वाई के अलोंग। ये तो वही बात होगी, एक फोर्स यहाँ लग रही है, एक यहाँ लग रही है, रिजल्टेंट कहाँ होता है, रिजल्टेंट उनके बीच में कहीं होता है। तो यहाँ भी ऐसे रिजल्टेंट आएगा जी, बिल्कुल। हम इसके क्या करते हैं, दो कंपोनेंट कर लेते हैं, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। इसके भी कर दिए, इसके भी दो कंपोनेंट कर लेते हैं, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। अगर आप ध्यान से देखें तो ये नीचे वाला एंगल अगर थीटा है तो हॉरिजॉन्टल के साथ, तो यहाँ भी ये एंगल थीटा बनेगा, और ये कंपोनेंट अपना बनेगा क्या, that is D F cos theta, और ऊपर वाला कंपोनेंट क्या बनेगा, D F sine theta. Similar way में राइट हैंड साइड में भी दो कंपोनेंट बनेंगे, ये एंगल थीटा आएगा because नीचे एंगल थीटा ये वाला है हॉरिजॉन्टल के साथ, तो ये component D F cos theta बनेगा, ऊपर वाला डी एफ साइन थीटा बनेगा। क्लियरली हमारे को विजिबल है। अगर हम ऐसे दो एलिमेंट लेते हैं, theta degree left, uh, second quadrant में, थीटा डिग्री फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाकर कोई भी थीटा डिग्री पे लेते हैं, थर्टी पे, फिफ्टी पे, ठीक है, सिक्सटी पे, अप टू नाइन्टी हम यहाँ पर लेते हैं, तो हम ये देखते हैं कि जब दो एलिमेंट लेके उन पर लगने वाली फोर्स देखी जाती हैं तो उनके जो कॉस थीटा वाले कंपोनेंट हैं वो एक दूसरे के इक्वल एंड अपोजिट हैं, मतलब वो कैंसिल आउट हो जाएँगे। सिर्फ कौन से फोर्स बचेंगी, D F sine theta, because वो सारी सेम डायरेक्शन में है। तो हर एक एलिमेंट के ऊपर लगने वाली जो फोर्स होगी वो डी एफ साइन थीटा होगी, क्योंकि डी एफ कॉस थीटा तो है दूसरे साइड वाले एलिमेंट का वो कंपोनेंट कैंसिल कर देगा। मतलब मुझे नेट फोर्स अगर निकालनी है सेमी सर्कुलर लूप पे तो मुझे ये सारे D F sine theta add करने होंगे। सारे D F sine theta add करने का मतलब है इनको इंटीग्रेट करना है, ठीक है। सभी D F sine theta Y axis, positive Y axis की तरफ आएंगे, इसको इंटीग्रेट करना है जी। हम इंटीग्रेट कर देते हैं। हम फोर्स का फॉर्मूला याद रखते हैं, फोर्स का फॉर्मूला ऑन अ लेंथ होता था बी आई एल, तो यहाँ पे वही लगाया जाएगा, ठीक है जी, B I L sine ninety हो जाएगा, because theta जो है एंगल होता था किसके बीच, मैग्नेटिक फील्ड और करंट एलिमेंट। यहाँ magnetic field inward to plane of paper है, inward to plane of paper का मतलब परपेंडिकुलर है, गिवन भी है, तो वो B I L sine ninety हो जाएगा, वो साइन नाइन्टी वन, तो बी आई एल बचेगा। मैं अगर बात करूँ यहाँ पे एफ नेट में मुझे डी एफ निकालना है, तो what is D F, D F की बात अगर मैं करूँ तो मैग्नेटिक फील्ड है बी, डी एफ मतलब उस छोटे एलिमेंट पे लगने वाली फोर्स, मैग्नेटिक फील्ड वहाँ बी है, करंट वहाँ पूरे की पूरी सर्कुलर वायर में आई जा रहा है, और लेंथ जो है छोटे से एलिमेंट की जो डी एल जिसको मैंने अभी ऊपर निकाला वो है आर डी थीटा। तो ये हो जाएगा हमारा इस फॉर्मूले से D F B I into में डी एल, डी एल मतलब आर डी थीटा। अब हमें क्या करना है, डी एफ साइन थीटा को इंटीग्रेट करना है। डी एफ की वैल्यू अपने को पता चल गई B I R D theta, साथ में क्या है साइन थीटा। लिमिट ऑब्वियस सी बात है थीटा की टर्म्स में आएंगी, विद रिस्पेक्ट टू थीटा हम लोग इंटीग्रेट करने जा रहे हैं, तो लिमिट कहाँ आएंगी, इनिशियल एंगल कितना होगा, इनिशियल एंगल यहाँ पे देखें तो जीरो डिग्री होगा। जीरो से शुरू होते हैं और कहाँ तक जाएंगे, उस कंप्लीट सेमी सर्कल तक पहुँचते हैं, तो कहाँ तक जाएंगे, जीरो से कितना, पाई, जीरो से पाई है ना, जीरो से पाई के बीच में सेमी सर्कल कवर हो जाता है हमारा एक ही डायरेक्शन में, तो जीरो से पाई। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो क्या होगा जी, बी आई आर बाहर आ जाएगा, साइन थीटा का इंटीग्रेशन होगा Minus cos theta, limit आएगी ज़ीरो से पाई। उसके बाद कहेंगे अपर लिमिट माइनस में क्या, lower limit, upper limit minus lower limit करते हैं तो क्या आती है फोर्स निकल के, what a shocking result is there, B I R, और ये आएगी माइनस का कॉस पाई और माइनस माइनस प्लस का कॉस ज़ीरो, है ना, ये आ गई जी अपने पास। तो अब यहाँ एफ इज इक्वल टू आया B I R, upper limit minus lower limit कर दिया मैंने, तो माइनस का था ना वो, minus cos pi plus cos zero, cos pi होता है माइनस वन, तो minus into minus one plus में कॉस ज़ीरो होता है वन, तो ये हो जाएगा F is equal to two into में बी आई आर. या ढंग से बात करें तो एफ नेट जो आ रही है ये आ रही है B I into two R. Remember B I into two R. What do you mean by B? That is the magnetic field. What is I? I is current. What is two R? Two R is called what? Two R is called effective length. What do you mean by effective length? Effective length का मतलब इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच का स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस। जरा ध्यान दें उस स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस को, वो है इनिशियल पॉइंट ये रहा और फाइनल पॉइंट ये रहा, ये मैंने ब्लैक से दिखाया ऊपर अभी। ये जो स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस है इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच, इसी को इफेक्टिव लेंथ कहते हैं। और ये हो गया डायमीटर यानी कि टू are. इतने बड़े तरीके से मैंने इसको सॉल्व करके दिखाया, पर आपको ऐसे नहीं करना है, आप सिंपल लिख सकते थे बी आई इंटू में उसकी इफेक्टिव लेंथ, इनिशियल से फाइनल के बीच का straight line distance, that was what two R. तो ये हमारा आंसर आ जाता B I into two R. अभी हम देखें ऊपर वाले क्वेश्चन में, तो ऊपर वाले क्वेश्चन में कह रहा है कंप्लीट जो है वो सर्कुलर लूप है, सेमी सर्कल नहीं है। तरीका यही होगा सॉल्व करने का, पर जो लिमिट होंगी वो चेंज हो जाएंगी। अभी लिमिट हमने ली थी ज़ीरो से पाई, कंप्लीट सर्कल लूँगा तो लिमिट हो जाएगी मेरी कितनी, ज़ीरो से ज़ीरो से कितनी हो जाएगी टू पाई, है ना। कंप्लीट सर्कल लूँगा तो मेरी लिमिट जो है वो कितनी हो जाएगी, ज़ीरो से कितना टू पाई। ज़ीरो से टू पाई के बीच में सारे छोटे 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 एलिमेंट जो है वो कवर हो जाएंगे। और सब पे लगने वाली नेट फोर्स क्या आएगी ज़रा देखते हैं। नेट फोर्स अगर निकालता हूँ बी आई, और यहाँ पे जैसे हमने लिखा था क्या भाई, कॉस थीटा माइनस का कॉस थीटा माइनस का कॉस थीटा, और लिमिट लगा दें अगर ज़ीरो से टू पाई, तो आंसर क्या आएगा, नेट फोर्स का आंसर आएगा बी आई और minus cos two pi plus cos zero. कितना आएगा जी आंसर हमारे पास? अगर हम कॉस टू पाई की बात करें, कॉस टू पाई का मतलब होता है प्लस वन, तो बी आई और माइनस में cos two pi plus one और प्लस कॉस ज़ीरो का मतलब भी वन होता है, तो answer is how much, zero. Net force zero आएगी सर। अब नेट फोर्स ज़ीरो क्यों आएगी? अभी तो मैंने एक फॉर्मूला लिखवाया आपको कि फॉर्मूला होता है बी आई इंटू में इफेक्टिव लेंथ, मतलब इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच का स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस। देखिए सेमी सर्कल था, इसमें इनिशियल पॉइंट अलग होता है, देख सकते हैं हम, और फाइनल पॉइंट अलग होता है। अगर मैं इसमें सर्कल की बात कर दूं तो सर्कल बनाने के लिए मुझे इनिशियल पॉइंट पे रिटर्न आना पड़ेगा, जस्ट लाइक डिस्प्लेसमेंट वाला कॉन्सेप्ट होता था हमारा। अगर मैं इनिशियल पॉइंट पे रिटर्न आ जाता हूँ यहाँ पे ऐसे, तो मेरी इफेक्टिव लेंथ ज़ीरो हो जाती है। जो इनिशियल पॉइंट था वही फाइनल पॉइंट है, इफेक्टिव लेंथ ज़ीरो हो जाती है, दोनों सेम ही पॉइंट है। तो इफेक्टिव लेंथ ज़ीरो होने की वजह से फोर्स यहाँ पर ज़ीरो हो जाती है। समझ पा रहे हैं? एक तरीका तो ये होता है जी बताने का इसको। एक और तरीका होता है, मतलब आंसर तो ज़ीरो आ गया, ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है हम लोग। एक और तरीका होता है कि जब यहाँ पे फोर्स लग रही है, मैंने कहा रेडियली आउटवर्ड लगती हैं, अगर मैं एक सर्कल बना के यहाँ पे फोर्स लगा के दिखाना चाहूँ तो सर्कल पे जो फोर्स आएगी वो रेडियली आउटवर्ड आएगी। हम इसका सेंटर दिखाते हैं यहाँ पे, और फोर्सेस को अगर मैं दिखाता हूँ तो फोर्स यहाँ इधर आएगी, इधर इधर आएगी, ये इधर आएगी, रेडियली आउटवर्ड उस वाले केस में अगर फील्ड जो है और करंट जो है जो हमने दिखा रखा था वैसा ही रहे। तो हर एक एलिमेंट्री पोर्शन पे आप देख सकते हैं फोर्स लग तो रही है पर नेट फोर्स ज़ीरो है। रीज़न is that what कि forces are balanced, equal and opposite. हर एक एलिमेंट्री पोर्शन के अपोजिट, डायमेट्री के लिए अपोजिट कोई ना कोई दूसरा एलिमेंट्री पोर्शन है, दोनों पे लगने वाली फोर्स एक दूसरे के अपोजिट है, तो पूरे लूप पे लगने वाली फोर्स ज़ीरो हो जाएगी। मतलब इस फर्स्ट क्वाड्रेंट वाली फोर्सेस को कौन कैंसिल करेगा? थर्ड क्वाड्रेंट की फोर्स। और सेकंड क्वाड्रेंट वाली को कौन कैंसिल करेगा? फोर्थ क्वाड्रेंट की फोर्स। हाँ, अगर मान लीजिए नीचे वाले दोनों क्वाड्रेंट ना होते तो ना तो फर्स्ट को कैंसिल करने के लिए कोई थर्ड क्वाड्रेंट है, ना ही सेकंड को कैंसिल करने के लिए कोई फोर्थ क्वाड्रेंट है, तो नेट फोर्स निकल कर आती, मतलब सेमी सर्कल में जो भी हमने निकाली भी है B I into two R. फिलहाल यहाँ ऐसा नहीं हो रहा है, ठीक है। अब इसी में एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपको साथ में करा देता हूँ, ठीक है जी। ये आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया उम्मीद करता हूँ। मान लीजिए मेरे पास यहाँ मैग्नेटिक फील्ड मुझे दे रखी है, एक इनवर्ड फील्ड है, और मुझसे कहा जाता है बेटा कि ना यहाँ पे आप क्या कीजिए, एक चार्ज पार्ट, एक करंट कैरिंग वायर लीजिए, ऐसे किसी भी शेप की करंट कैरिंग वायर ले ली मैंने, और मुझे यहाँ कोऑर्डिनेट दे दिए गए वन टू थ्री, और यहाँ मुझे कोऑर्डिनेट दे दिए गए मान लो कितना टू थ्री और फोर, और मुझसे कहता है ये कोऑर्डिनेट है जी इन दो पॉइंट के, ये वायर का स्टार्टिंग पॉइंट है ए स्मॉल ए और वो वायर का एंडिंग पॉइंट है स्मॉल बी, और इस वायर में करंट जा रहा है आई और मैग्नेटिक फील्ड है बी, तो बताओ इस वायर पर फोर्स कितनी होगी। अब यहाँ इंटीग्रेशन में इंटीग्रेशन करूँगा तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा, कर भी नहीं सकते हैं हम लोग क्योंकि हर पॉइंट पे डायरेक्शन चेंज हो रही है, ये कोई यूनिफॉर्म कर्व शेप नहीं है, सर्कुलर शेप नहीं है। तो यहाँ पे आपने वही फॉर्मूला लगाना है अपना, B I into L effective, B magnetic field I current. What do mean by L effective? L effective निकालेंगे तो मतलब जैसे पोजीशन वेक्टर निकाल, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर निकालते थे, final position vector minus initial position vector. Final position vector मतलब क्या होगा, फाइनली जो पोजीशन है वो है क्या, two I plus three J plus four K, ऐसे लिखेंगे ना हम इसको कोऑर्डिनेट्स में, है ना। और इनिशियल पोजीशन वेक्टर था हमारा आर वन, जो कि है one I plus two J plus three K, है ना। एक्स वाई जेड की वैल्यू गिवन है अपने को, आपने वेक्टर फॉर्म में लिख लिया उसको। तो यहाँ से अगर हम बात करें एल इफेक्टिव कैसे निकलेगा, उसमें से इसको माइनस कर दो, I plus I sorry plus J, one I plus one J, one I plus one J plus one K है ना, ये आ गया हमारे पास। अब ये तो हमारा एल इफेक्टिव आया है, ये तो, ये तो डायरेक्शन के साथ आया है। मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं एल इफेक्टिव का? अगर ऑप्शन डायरेक्शन के साथ हो तो आप डायरेक्टली एल इफेक्टिव यहाँ पुट कर देना, ठीक है, आई प्लस जे प्लस के। लेकिन मैग्नीट्यूड निकालना है तो कैसे निकालूंगा मैं? ये तो मेरा वेक्टर फॉर्म में आया है, मैग्नीट्यूड निकालते कैसे हैं? मैग्नीट्यूड निकालते हैं अंडर रूट एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर। तो अंडर रूट ऑफ वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, यानी कि we can say that root three. तो बस कुछ नहीं था जी, फोर्स आ गई अपनी कितनी, बी आई इंटू में एल इफेक्टिव मतलब root three, that is the answer. कुछ नहीं करना और। तो किसी भी तरह का क्वेश्चन इसमें आ जाए आप इजीली इस फॉर्मूले से कर सकते हैं, B I into L effective. उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। कोऑर्डिनेट बार बार चेंज हो सकते हैं ये वाले, लेकिन फॉर्मूला हमारा यही रहेगा। Thank you. अब हम एक क्वेश्चन देख सकते हैं, हमें मान लीजिए करंट कैरिंग वायर दी हुई है, ये करंट कैरिंग वायर है, इसमें करंट जा रहा है अपवर्ड डायरेक्शन में आई, और एक करंट कैरिंग वायर हमें और दे रखी है जो इसके परपेंडिकुलर रखी हुई है। ये इसमें भी मान लीजिए करंट जा रहा है, सपोज कीजिए कितना, इसमें I one मान लीजिए, इसमें आई टू मान लीजिए। अब दो करंट कैरिंग वायर जब एक दूसरे की मैग्नेटिक फील्ड में आती हैं तो एक दूसरे पर फोर्स लगाती हैं। यही पता लगाना है हमें कि इन दोनों के बीच जो है फोर्स कितनी होगी। अगर ये दो पैरेलल इन्फानाइट लॉन्ग वायर होती तो we know very well, अगर उनमें करंट सेम डायरेक्शन में होता तो उनके बीच अट्रैक्शन होती, अगर उनके, उनका जो करंट है एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में होता तो उनके बीच रिपल्शन होती है ना। ये हम ऑलरेडी पता लगा चुके हैं कि इस फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, इस फोर्स पर यूनिट लेंथ का फॉर्मूला इन केसेस में अगर दो पैरेलल करंट कैरिंग वायर है और डिस्टेंस मान लीजिए इनके बीच का डी है, तो फोर्स पर यूनिट लेंथ का फॉर्मूला होता है mu naught by four pi two I one I two by में क्या डी। लेकिन फिलहाल जो क्वेश्चन हमारे सामने है उसके अंदर हमसे ये नहीं कहा जा रहा कि दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं, ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। मान लीजिए ये डिस्टेंस है ए और दूसरी वायर जो हमारी है उसको ये मान लेते हैं कि वो फाइनाइट लेंथ वायर है। एक इन्फानाइट लॉन्ग वायर दे लेते हैं, एक फाइनाइट लेंथ वायर दे लेते हैं, ठीक है। वो फाइनाइट लेंथ वायर है, उसकी लेंथ है एल। तो बात यहाँ पे क्या आती है, हमें पता लगाना है कि कितनी होगी इन दोनों के बीच में फोर्स। तो भाई इस क्वेश्चन को करने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर सपोज करेंगे कि ये एक छोटा सा पोर्शन कंसीडर करेंगे जिसकी लेंथ होगी डी एक्स। कितने डिस्टेंस पे लेंगे, एक्स डिस्टेंस पे। हम ये मान के चलेंगे कि इस लेंथ का ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। ए और बी के बीच का गैप बहुत कम है, क्योंकि आपको पता है फर्स्ट की मैग्नेटिक फील्ड सेकंड पे फोर्स लगाएगी, और फर्स्ट की मैग्नेटिक फील्ड की अगर बात करूं तो मैं क्या होती है, mu naught upon four pi two I by में डिस्टेंस लिया जाता है। अब यहाँ पे जो ये आपकी वायर हॉरिजॉन्टल है, इसके इस एंड का डिस्टेंस तो ए है, हर पॉइंट का डिस्टेंस जो है फर्स्ट वायर से बढ़ता जा रहा है, डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है तो फील्ड वेरिएबल है, फील्ड जो है वेरिएबल है। पैरेलल वायर केस में ऐसा नहीं होता है, जब दो वायर पैरेलल होती हैं तो हर पॉइंट का डिस्टेंस दूसरी वायर से बिल्कुल सेम होता है। यहाँ पे हर पॉइंट का डिस्टेंस अलग-अलग है तो फील्ड वेरिएबल है, फील्ड अलग-अलग होने की वजह से हर पॉइंट पे लगने वाली फोर्स अलग-अलग आएगी, जितना दूर जाएंगे उतनी फोर्स कम होती जाएगी। तो यहाँ पे इनफाइनाइट नंबर ऑफ फोर्स हो सकती हैं। तो हमें मालूम है कि हमें एक स्मॉल अमाउंट ऑफ फोर्स निकालना पड़ेगा यहाँ पे किसी छोटे एलिमेंट पे, उसके बाद उसको इंटीग्रेट करेंगे, टोटल फोर्स मिल जाएगी। तो मैंने एक्स डिस्टेंस पे डी एक्स का एलिमेंट ले लिया। डी एक्स जो लेंथ होती है सर बहुत छोटी होती है, कितनी छोटी होती है, zero point zero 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 zero. तुम्हारी पूरी पीढ़ी को यही काम लगाया जाए कि जिसके आगे जीरो ही लिखते जाइए, लिखते जाइए, लिखते जाइए, अगली पीढ़ी जब आए तब जाके लिखे वो वन। तो इतनी छोटी लेंथ होती है अपनी ये डी एक्स जो आप लेते हैं ऑलवेज। अगर मैं बात करूं यहाँ पे इतनी छोटी लेंथ में तो हम ये कह देंगे कि जो मैग्नेटिक फील्ड पॉइंट ए पर है, इसको ए ना कह के कुछ और कह दीजिए, because ए हमने डिस्टेंस लिया है, पी कह देते हैं। जो मैग्नेटिक फील्ड पॉइंट पी पर है और वही मैग्नेटिक फील्ड पॉइंट क्यू पर आएगी, इनके बीच में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा, ना के बराबर होगा। तो हम कांस्टेंट मान लेंगे, हम मान लेंगे पॉइंट पी भी एक्स डिस्टेंस पर है और पॉइंट क्यू भी नियरली एक्स डिस्टेंस पर ही है, क्योंकि ये लेंथ बहुत छोटी है। तो इस स्मॉल मैग्नेटिक, यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड आएगी फर्स्ट वाली वायर की वजह से, जो इस छोटे एलिमेंट पर फोर्स लगाएगी, उस मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला होगा mu naught by four pi two, first की मैग्नेटिक फील्ड है टू I one by में डिस्टेंस कितना है एक्स। तो स्मॉल फोर्स जो यहाँ लगने वाली है that is D F is equal to, formula होता है B I L, B I L मतलब बी आई डी एक्स और साथ में साइन थीटा। थीटा यहाँ 90 डिग्री हो जाएगा। रीज़न is what कि जब आप right hand thumb rule use करोगे, इस वायर में करंट ऊपर जा रहा है, इसकी फील्ड निकालोगे तो राइट हैंड साइड में इसकी जो फील्ड आएगी निकलकर वो इनवर्ड आएगी, इनवर्ड, इनवर्ड मतलब जेड एक्सिस पर, और लेफ्ट हैंड साइड में क्या आएगी, आउटवर्ड आएगी। कंसेंट्रिक सर्कल होते हैं ना, तो यहाँ फील्ड तो इनवर्ड है भाई, देखिए इनवर्ड फील्ड तो डी एक्स जो कि एक्स एक्सिस पे है, फील्ड जो कि जेड एक्सिस पे है, एंगल बनाती है कितना 90। तो यहाँ पे अगर मैं डी एफ निकालता हूँ ना बेटा, तो हमारे पास आता है बी, बी का फॉर्मूला पुट कर देते हैं। बी मतलब है म्यू नॉट, पहले लिख दूँ मैं आपको कि बी वन की है ये, फर्स्ट की मैग्नेटिक फील्ड है, और जिस करंट कैरिंग वायर पर ये बी वन देखिए, बी वन जिस करंट कैरिंग वायर पर, ये लिखा मैंने नीचे बी वन, जिस करंट कैरिंग वायर पर फोर्स लगा रही है उस करंट कैरिंग वायर में करंट है आई टू, है ना, जितनी लेंथ पे निकाल रहे हैं वो लेंथ है डी एक्स। तो बी वन की वैल्यू अभी निकाली थी हमने, वो रही ऊपर लिखी हुई है, B one will be mu naught by four pi two I one by में एक्स। ये तो हो गया बी वन, साथ में आया बेटा हमारे पास आई टू, साथ में आया डी एक्स और साइन नाइन्टी जो है वो वन हो गया। और यहाँ पे अगर मैं एफ निकालना चाहता हूँ तो मुझे इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा डी एफ को। इसको इंटीग्रेट करने का मतलब है डी एक्स है, एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हैं तो बाकी सारे फैक्टर्स को बाहर ले जाइए, ओनली एक्स वाले फैक्टर ही इंटीग्रेशन में रहेंगे, तो इसका मतलब वन बाय एक्स का इंटीग्रेशन होगा, ठीक है, बाकी सब कांस्टेंट है, बाहर चले गए। लिमिट आएगी एक्स की, एक्स जो है इस छोटे एलिमेंट का डिस्टेंस है, कम से कम डिस्टेंस कितना हो सकता है, कम से कम छोटा एलिमेंट आपको इस एंड पे लेना पड़ेगा, उसके बाद फाइनली आपको इस एंड पे लेना पड़ेगा। इस एंड से लेके इस एंड के बीच में सारे छोटे एलिमेंट आ जाएंगे, तो फर्स्ट वाले एंड तक का डिस्टेंस है ए और अगले एंड तक का डिस्टेंस कितना है एल। तो लिमिट आएगी जी, ए से शुरू कर रहे हैं और एक्स की वैल्यू ए से शुरू हो रही है और कहाँ तक जा रही है, ए प्लस एल तक जा रही है। तो लिमिट आ गई ए से A plus L. One by x का इंटीग्रेशन आप सब जानते हैं होता है log x, mu naught by four pi two I one I two, और ये आ गया हमारे पास लॉग एक्स। अब लॉग बेस ई एक्स में ये हमारा upper limit lower limit a है, upper limit a plus L है, तो फोर्स अपनी क्या आएगी दो परपेंडिकुलर वायर के बीच में, mu naught by four pi two I one I two, और ये आ गई log upper limit minus log lower limit, मतलब होता है log x minus log y, मतलब लॉग एक्स बाय वाई, यानी कि log A plus L by A. That is the net force जो अभी यहाँ निकल कर आ रही है। अब इसी के अंदर हम एक क्वेश्चन कर सकते हैं साहब। वो क्वेश्चन हम क्या कर सकते हैं, मान लीजिए मुझे कहा जाता है कि एक जो है वो यहाँ पे रेक्टेंगुलर करंट कैरिंग लूप है, और ये हमारा जो है I I T ninety nine, nineteen eighty five में भी क्वेश्चन आया था, उसके बाद तो ये मेंस के एग्जाम में भी आ चुका है। ये हमारा एक करंट कैरिंग लूप है और ये एक इन्फानाइट लॉन्ग स्ट्रेट वायर है जिसमें करंट है I one और इसमें करंट जा रहा है बेटा आई टू। ये करंट जो है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे घूम रहा है और ये डिस्टेंस इनके बीच में हो गया अपना वही ए, और ये लेंथ हो गई बच्चे कितनी एल, और ये वाली लेंथ हो गई हमारी कितनी, that length is how much B. तो आपको बताना ये है कि इस करंट कैरिंग लूप पर इस वायर की मैग्नेटिक फील्ड कितनी फोर्स लगाएगी, कितनी फोर्स लगाएगी, फोर्स का नेचर क्या होगा, अट्रैक्टिव होगी, रिपल्सिव होगी, क्या होगी, कैसे पता लगाएं। सबसे पहली बात तो मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे इन दोनों के बीच की फोर्स निकालने का फॉर्मूला पता है। अब एक दो पैरेलल वायर के बीच की फोर्स निकालने के फॉर्मूले को अगर मैं देखूं तो हम इसको नाम दे देते हैं पी क्यू आर एस, है ना। अगर मैं बात करूं फोर्स निकालता हूं दो पैरेलल वायर के बीच में, तो फॉर्मूला होता है mu naught by four pi two I one I two by में क्या होता है ए। ये फोर्स पर यूनिट लेंथ का फॉर्मूला है, जितनी लेंथ पे निकालनी है उस लेंथ को मल्टीप्लाई कर दो। अभी कितनी लेंथ पे निकालना चाहते हैं आप, आप इस लेंथ पे निकालना चाहते हैं और ये लेंथ जो है वो बी है। तो मैं फोर्स निकाल रहा हूँ पी क्यू वाली वायर पर। पी क्यू वाली वायर पर जो फोर्स लग रही है, ठीक है, वो पर यूनिट लेंथ का फॉर्मूला ये है, जितनी लेंथ पे निकालनी है लेंथ से मल्टीप्लाई कर दो, बी लेंथ पे निकालनी है। अच्छा जी, मैं अगर बात करूं पी क्यू और इनके बीच में सेम डायरेक्शन में करंट है तो ये अट्रैक्शन फोर्स होगी। कौन सी होगी? अट्रैक्शन फोर्स होगी, बिल्कुल ठीक है। अगर मैं बात करूं एफ आर एस, एफ आर एस मैं निकालता हूँ फोर्स आर एस वाली वायर पर लूप की, तो भी इतना ही आएगा हमारा mu naught by four pi two I one I two by में डिस्टेंस बढ़ जाएगा बस। वो वायर जो आर एस है वो इससे दूर है, कितने डिस्टेंस दूर है, ए प्लस एल, तो डिस्टेंस हो जाएगा ए प्लस एल। ये यूनिट लेंथ का फॉर्मूला होता है, कितनी लेंथ पे निकालना है, बी लेंथ पे निकालना है। और आप देखें तो आर एस वाली वायर में करंट जा रहा है नीचे, इसमें जा रहा है ऊपर, तो ये वायर जिसमें करंट ऊपर जा रहा है उस पैरेलल वायर को जिसमें करंट नीचे जा रहा है अट्रैक्शन फोर्स नहीं रिपल्शन फोर्स प्रोवाइड करेगी, तो यहाँ आएगी रिपल्शन। ठीक है, अब अगर बात करें पी एस और क्यू आर, इस पे फोर्स निकालनी है तो इस फोर्स का फॉर्मूला ऑलरेडी हमने ये बनाया है, देखिए ये रहा है ना, दो परपेंडिकुलर वायर के बीच पे फोर्स, तो इन पे फोर्स कितनी आएगी, पी एस और I two I one I two log A plus L. तो मैं कहना चाहता हूँ पी एस और क्यू आर पे लगने वाली फोर्स जो है वो सेम आएगी जी, कितनी आएगी, mu naught by four pi, और अभी हमने यहाँ बनाई देखिए two I one I two log A plus L by A, two I one I two log A plus L by A, यही फोर्स आएगी हमारी यहाँ पे, देखें है ना, that is the force. अब ये फोर्स के मैग्नीट्यूड आगे सर डायरेक्शन देखनी है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बताया कि फर्स्ट वायर की फील्ड जब इस सेकंड लूप पे फोर्स लगाएगी तो फील्ड की डायरेक्शन जो है वो क्या होगी, फील्ड की डायरेक्शन इनवर्ड होगी जी यहाँ पे, है ना। राइट हैंड साइड में हम अगर राइट हैंड थंब रूल लगाते हैं तो इनवर्ड डायरेक्शन होती है फील्ड की इधर। अब इस इनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स कहाँ लगेगी, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल लगाना पड़ेगा। पहली बात तो दो वायर पे तो फोर्स ऑलरेडी दिखा चुका हूँ मैं कि इस पे तो अट्रैक्शन फोर्स लगेगी और उस पे रिपल्शन लगेगी, मैं लिख चुका हूँ। आप बेशक फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल लगा के देख लीजिए, आप पी क्यू पे पाएंगे लेफ्ट में फोर्स आएगी, आर एस में पाएंगे आप राइट में फोर्स आएगी। तो forces are opposite but not equal. Equal होती दोनों तो मैं नेट जीरो बोल देता, लेकिन आप ध्यान दो क्यू आर पे जो फोर्स आने वाली है, फील्ड इनवर्ड है, करंट राइट जा रहा है, तो क्यू आर पर फोर्स ऊपर आने वाली है और पी एस पे फोर्स नीचे आने वाली है, बट बोथ आर इक्वल. ये देखिए आप, है ना, दोनों इक्वल हैं, तो ये इक्वल साथ साथ क्या है, अपोजिट है। कौन सी फोर्सेस, एफ पी एस और दूसरी क्या है, सॉरी एफ क्यू आर और एफ क्यू क्यू आर और एफ पी एस, तो ये आपस में कैंसिल होंगी, ना वायर ऊपर ना लूप ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा, ठीक है। They are equal and opposite लिख देते हैं यहाँ पे, F P S is equal and opposite to F Q R. So हम कहेंगे यहाँ पे दोनों फोर्स कैंसिल आउट हो गई हैं, ठीक है जी, they are cancel out लिख देते हैं इस बात को भी।
अब उसके बाद क्या है जी, हमें हमें निकालना है। अब बाकी जो दो फोर्स हैं वो भी अपोजिट डायरेक्शन में हैं, एक लेफ्ट में एक राइट में, पर इक्वल नहीं है। कौन सी ज़्यादा है जी, कैसे निकालते हैं नेट? ज़्यादा में से कम को माइनस करके जब अपोजिट में, तो कौन सी ज़्यादा है, ऊपर वाली नीचे वाली? बिल्कुल सही बात है, ऊपर वाली फोर्स ज़्यादा है। देखो न्यूमरेटर सेम है, इसके डिनोमिनेटर में ए है और यहाँ पे क्या है ए प्लस एल, तो ये ए प्लस एल बड़ा है तो फोर्स कम होगी। वैसे भी देखो ना, वो वाली वायर आर एस वाली वायर इससे दूर है तो फील्ड वहाँ तक पहुँचते पहुँचते वीक हो गई जी, फोर्स कम हो गई। ये वायर पास है, पास में है तो फोर्स क्या रहेगी, ज़्यादा रहेगी। तो हम यहाँ पे नेट फोर्स अगर निकालते हैं तो नेट फोर्स अपनी एफ इसको पी क्यू में से एफ आर एस को माइनस करके आएगी, पी क्यू वाली ज़्यादा है ना, अब इसमें से इसको माइनस करके आएगी तो डायरेक्शन क्या होगी नेट फोर्स की? नेट फोर्स की डायरेक्शन वही होगी जहाँ ज़्यादा वाली फोर्स की डायरेक्शन होती है, मतलब टूवर्ड्स लेफ्ट। अट्रैक्शन फोर्स ज़्यादा है तो नेट फोर्स की भी क्या होगी, अट्रैक्टिव ही होगी, है ना। नेट फोर्स भी हमारी अट्रैक्टिव फोर्स होगी, मतलब ये वायर इस लूप को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी। अब नेट फोर्स निकालनी है तो जो कॉमन आता है कॉमन ले लो, mu naught by four pi two I one I two into में बी कॉमन ले लीजिए और ब्रैकेट में बचेगा one by A minus one by A plus L. आप चाहें तो इसको आगे सॉल्व कर सकते हैं। बस हमसे जो आईआईटी में क्वेश्चन पूछा हुआ था, उन्होंने नेचर पूछा हुआ था फोर्स का कि क्या होगी, अट्रैक्टिव फोर्स होगी या रिपल्सिव होगी। सर अट्रैक्टिव होगी, और नेट फोर्स का फॉर्मूला भी हम लोगों ने फाइंड आउट कर लिया है। लेकिन ये तब मालूम चला जब हमने ये वाला क्वेश्चन किया, पिछला वाला, कि ये फोर्स जो है वो अपोजिट होने के साथ साथ दोनों वायर पर इक्वल भी आ रही है। ठीक है, तो that is the answer.
देखिए अगला Question हम देखते हैं। एक small current carrying loop having current I is placed in the plane of paper as shown in figure. Another semicircular loop having current I naught is placed concentrically in the same plane as that of the small loop. The radius of semicircular loop being R and R is very very greater than A, है ना। तो find the force applied by the smaller ring on the bigger ring. समझ गए आप क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि एक तो आपके पास कंप्लीट सर्कुलर लूप है, उसी के साथ कंसेंट्रिक जो है वो सेमी सर्कुलर लूप है, इसकी रेडियस ए है, उसकी रेडियस are है और ए आर से बहुत छोटा है, और अंदर वाले लूप में करंट I है, बाहर वाले में आई नॉट है। तो बताना यह है कि अंदर वाले लूप की मैग्नेटिक फील्ड इस बाहर वाले बिगर लूप पर कितनी फोर्स लगा रही है। फोर्स का फॉर्मूला तो हमारा बी आई एल ही होता है, बट पहले मैग्नेटिक फील्ड पता लगाएँ कितनी होगी मैग्नेटिक फील्ड इस लूप की बाहर वाले पर। तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी जी इस स्मॉलर लूप की इस वाली वायर पर। पहले मैग्नेटिक फील्ड निकालें कितनी होगी, magnetic field due to the magnetic field due to smaller loop
loop at a distance, at a distance capital R, capital R दूर जो डिस्टेंस है स्मॉलर लूप के सेंटर से, वहाँ मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी, क्योंकि वहीं पर वो वायर है जिस पर हमें फोर्स निकालनी है, सेमी सर्कुलर वायर। तो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला होगा हमारा mu naught by four pi and formula होता है हमारे पास पाई आई ए स्क्वायर, है ना, पाई आई ए स्क्वायर बाय में R square minus A square की पावर थ्री बाय टू, जहाँ पे ए जो है वो बहुत छोटा है जी किससे, आर से, तो we can say that A square is very very less than R square, तो A square can be neglected here. तो ये हमारे पास फॉर्मूला बनेगा मैग्नेटिक फील्ड का म्यू नॉट, एक पाई से पाई कैंसिल भी कर सकते हो करना चाहो तो आप, mu naught I, I current है जी स्मॉल आई, ए स्क्वायर और बाय में हमारे पास क्या आएगा फोर और आर क्यूब। ये मैग्नेटिक फील्ड है जी वहाँ पे, इस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से वहाँ फोर्स लगने वाली है। अब जैसे कि हमने पहले क्वेश्चन में किया था, हम यहाँ पे इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं साहब, दो पार्ट्स में इसको डिवाइड कर दिया मैंने, देखिए इसको आप यहाँ पे, ठीक है, ऊपर जो है फर्स्ट क्वाड्रेंट, नीचे फोर्थ क्वाड्रेंट। यहाँ पे एक छोटा सा पोर्शन लेते हैं डी थीटा एंगल पर, है ना। अब इस डी थीटा पर जब छोटा पोर्शन लेंगे तो फोर्स कितनी आएगी जी, पहले बताओ लेंथ कितनी होगी इसकी, लेंथ होगी R D theta, that is called D L. इस छोटे एलिमेंट पे फोर्स निकालेंगे। ऐसे ही हमारे पास डी थीटा हम नीचे भी ले सकते हैं, सेम यहाँ भी थीटा एंगल ऊपर ले रहे हैं, दिख रहा होगा आपको, देख सकते हैं आप, मैं बड़ा कर देता हूँ, यहाँ भी थीटा एंगल पर ले रहे हैं हम यहाँ पे, तो ये हमारे पास जो है वो डी थीटा यहाँ ले लेंगे, ये भी हो जाएगी आर डी थीटा लेंथ, अभी हमने एक क्वेश्चन में किया था पिछले में। तो यहाँ हम बात करें तो फोर्स कहाँ की तरफ आएगी, इनवर्ड आएगी आउटवर्ड आएगी। देखिए ज़रा ध्यान से, तो हमारी जो मैग्नेटिक फील्ड है स्मॉल बी स्मॉल लूप वाले की magnetic field anti clockwise current है, तो एंटी क्लॉकवाइज करंट होने की वजह से जो फील्ड आएगी वो इधर बाहर की तरफ क्या आएगी, अंदर आउटवर्ड आएगी। भाई एंटी क्लॉकवाइज करंट हो तो क्या होता है मालूम है ना, एंटी क्लॉकवाइज करंट हो तो क्या होता है, फील्ड अंदर आउटवर्ड होती है और बाहर क्या होती है, इनवर्ड होती है। तो सर बाहर यहाँ इनवर्ड फील्ड जो है नज़र आ रही है अपने को, नीचे भी ऊपर भी सब जगह पर इनवर्ड फील्ड है, मैंने ये दिखा दी। अब आप ध्यान से देखें तो आपको जो है एक मैं फिर से यहाँ बना देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे सेमी सर्कल ही बनाना है ना, कंसेंट्रिक हैं दोनों। मुझे यहाँ पे अगर फोर्स दिखानी पड़ जाए, फोर्स की डायरेक्शन दिखानी पड़ जाए तो कहाँ दिखाऊँ, हाँ जी यहाँ पर फोर्स की डायरेक्शन दिखानी पड़ जाए, करंट जा रहा है एंटी क्लॉकवाइज ऐसे, और फील्ड है इनवर्ड, तो हम फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल लगाते हैं, field inward current anti clockwise, तो फोर्स जो है वो अंदर की तरफ टुवर्ड्स the radius आती हुई नज़र आती है अपने को। तो टुवर्ड्स the radius यहाँ फोर्स आएगी साहब ऐसे, इधर मैं किसी भी पोर्शन पे निकालूंगा, यहाँ पे निकालूंगा तो फोर्स टुवर्ड्स the radius आएगी, मैं यहाँ निकालूंगा तो भी फोर्स टुवर्ड्स the radius आएगी। भाई करंट एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है, फील्ड इनवर्ड है, फोर्स अलोंग the radius आएगी, ठीक है, टुवर्ड्स। पहले जो क्वेश्चन किया था उसमें अवे फ्रॉम रेडियस गई थी, तो मेरी बात समझ रहे हैं, टुवर्ड्स the centre force आ रही है। तो इसको हम क्या करते हैं, डायग्राम को बड़ा करके देखते हैं अभी। तो हर डीएल पे लगने वाली फोर्स टुवर्ड्स the centre आ रही है, चाहे नीचे से देखें चाहे ऊपर से देखें। हमने जो दो एलिमेंट लिए थे वो दो एलिमेंट पे लगने वाली फोर्स हम दिखा देते हैं। ये एक ऊपर लिया था फर्स्ट क्वाड्रेंट में, एक लिया था हमने फोर्थ क्वाड्रेंट में, ऐसी था ना हमारा। बाकी तो हमें पता है इंटीग्रेशन से निकाला जाएगा। ये लेंथ थी अपनी डीएल जिसको बोला था अपन ने आर डी थीटा। तो भाई यहाँ आ गई डी एफ एक, ऐसे ही डी एफ यहाँ आ गई, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आपको पता है हम डी एफ के दो कंपोनेंट करेंगे, देखेंगे कौन से कैंसिल आउट होते हैं कौन से बचते हैं। ऊपर वाले डी एफ के दो कंपोनेंट अगर किए जाएं तो ध्यान दीजिए ये एंगल थीटा था हमने दिखा रखा है, थीटा एंगल ऊपर हमने एलिमेंट लिया था। अब ये एंगल अगर थीटा था तो ऑब्वियस सी बात है हमारा ये एंगल थीटा रहेगा, हमारा ये एंगल भी थीटा था तो ऑब्वियस सी बात है ये एंगल हमारा जो है, सॉरी ये वाला नहीं, ये एंगल हमारा थीटा आएगा। तो आप देखेंगे यहाँ पे कि डी एफ कॉस थीटा वाले कंपोनेंट बच जाएंगे और दोनों के कौन से कंपोनेंट कैंसिल होंगे, डी एफ साइन थीटा वाले कंपोनेंट कैंसिल आउट हो जाएंगे, है ना। तो ये D F sine theta cancel हो गए साहब, इक्वल एंड अपोजिट दोनों के कौन से बच गए, डी एफ कॉस थीटा, इन दोनों के नहीं, कोई भी दो लोगे ऐसे आप एक फर्स्ट क्वाड्रेंट में और एक लोगे आप फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो आपको हमेशा नज़र आएगा कि सबके डी एफ साइन थीटा आपस में कैंसिल होंगे और डी एफ कॉस थीटा वाले सारे बच जाएंगे लेफ्ट हैंड साइड की तरफ। तो ये सेमी सर्कुलर लूप को ये लूप जो है सर्कुलर लूप अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, लेफ्ट की तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, अट्रैक्शन फोर्स है। वैसे भी देख सकते हैं दोनों में करंट एंटी क्लॉकवाइज था, सेम डायरेक्शन में था, सेम डायरेक्शन में करंट हो तो अट्रैक्शन होती है। तो आपने क्या करना है, नेट फोर्स निकालनी है, तो डी एफ कॉस थीटा को इंटीग्रेट करना है। तो चलिए आगे इंटीग्रेट करते हैं। तो लिखते हैं F will be integration of D F cos theta. What is D F? D F is B magnetic field जो अभी वहाँ पर प्रेजेंट होनी चाहिए इस जगह पे जो फोर्स लगाने वाली है, इनटू में करंट, ठीक है, करंट हमारा था आई नॉट शायद, है ना, आई not current था, देख सकते हैं हम, बिल्कुल सही बात है, आई not current था और मैग्नेटिक फील्ड हमारी ये थी, ये हमने निकाली थी। हम इस सारी वैल्यू को यहाँ पुट करेंगे तो हमारे पास ये क्या आएगा बेटा, बी आई not और साथ में डी एल, ये आ गई डी एफ। अब यहाँ पे बी की वैल्यू पुट कर सकते हैं, बी की वैल्यू अपनी कितनी थी, mu naught I A square four R cube, mu naught I A square four R cube, mu naught I A square by में क्या आया था हमारे पास, that is four R cube. तो फोर आर क्यूब और साथ में आ गया बच्चे हमारे पास आई नॉट और डी एल का मतलब है आर डी थीटा। अब ये सारी वैल्यू उठा के यहाँ पुट कर दी जाए, सारी वैल्यू को यहाँ पुट कर देंगे तो हमारे पास जो है एफ आ जाएगा integration of mu naught I A square four R cube और साथ में आई not R D theta और साथ में cos theta, D F cos theta. बात है मेन की लिमिट क्या पुट की जाए, उसके लिए आपको ध्यान देना पड़ेगा। सर ये आपका क्या था, ये आपका जो था वो डी एल था, थीटा एंगल ऊपर। ऐसे ही डी एल नीचे भी लिया था आपने, स्मॉल एलिमेंट थीटा एंगल नीचे। अब अगर आप यहाँ पे खड़े होके एक बार एंगल क्लॉकवाइज में मेज़र कर रहे हैं और एक बार एंटी क्लॉकवाइज में, पिछला क्वेश्चन में जो सेमी सर्कल था उसमें फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा था वो, तो सारा एंगल क्लॉकवाइज में मेज़र हो रहा था, जीरो से पाई लिया था हमने, सर्कल भी हमने जीरो से टू पाई लिया था। लेकिन यहाँ देखिए एक जो है हम क्लॉकवाइज देखेंगे, दूसरा एंटी क्लॉकवाइज देखेंगे। क्लॉकवाइज में कितना एंगल देखने वाले हैं हम, क्लॉकवाइज में देखने वाले हैं हम pi by two, anti clockwise में पाई बाय टू, तो लिमिट आएगी माइनस पाई बाय टू से प्लस पाई बाय टू। एक बार एंटी क्लॉकवाइज में पाई बाय टू देखना है, एक बार क्लॉकवाइज में पाई बाय टू देखना है, तब जाके ये सर्कुलर रिंग पूरी होती, सेमी सर्कुलर रिंग पूरी होती है। तो एक बार माइनस का pi by two, negative limit negative Y axis के अलोंग और positive limit positive Y axis के अलोंग। अब यहाँ पे आप जो हैं जो कांस्टेंट आ रहा है उसको बाहर निकालिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, mu naught I I naught A square by में क्या एक आर से एक आर कैंसिल कर दो तो नीचे बचेगा हमारे पास क्या आर स्क्वायर, है ना। अब यहाँ पे साथ में आ गया जी फोर और कॉस थीटा डी थीटा का इंटीग्रेशन करना है हमने, जो कि होता है क्या साइन थीटा, आपको पता है। लिमिट लगा दो माइनस पाई बाय टू से प्लस पाई बाय टू, है ना, कॉस थीटा डी थीटा का इंटीग्रेशन साइन थीटा। अब upper limit minus lower limit यानी कि sine pi by two minus minus plus sine pi by two, sine pi by two यानी कि साइन नाइन्टी सर वो वन होता है, तो ब्रैकेट में क्या आएगा, ब्रैकेट में आएगा वन प्लस वन, तो लिख लेते हैं आई आई नॉट ए स्क्वायर, तो sine ninety plus sine ninety that is one plus one that is called two. अब यहाँ पे बस ये टू और ये फोर आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। थोड़ा सा मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, हमारा जो फॉर्मूला आएगा वो आएगा म्यू नॉट बाय में टू आर स्क्वायर, है ना, एक टू से फोर कट गया, और आई इंटू आई नॉट और साथ में ए स्क्वायर। और क्वेश्चन में ध्यान से देखें तो हमारे को इन सब की वैल्यू गिवन थी। कहाँ गिवन थी जी, ये देखिए आर गिवन था आपको कितना, वन मीटर, आई और आई नॉट ये दिए हुए थे दोनों, ठीक है। अब बस यहाँ ए ये दिया हुआ था, बस सारी वैल्यू पुट कर दीजिए यहाँ पे और आपका आंसर जो है वो निकल कर आ जाएगा एट न्यूटन, आठ न्यूटन की फोर्स यहाँ पर लग गई है। Thank you. और हाँ, ये अट्रैक्शन फोर्स है, ठीक है, ये भी याद रखें आप।
देखिए बेटा अगला क्वेश्चन देख सकते हैं। हमसे कहा जा रहा है long horizontal wire A B rest on the surface of a table carries the current I. ये हमारी ए बी वायर है नीचे, ये सरफेस पे रखी है, करंट I है। Horizontal wire C D is vertically above it, ये छोटी सी वायर है, सी डी इसके अबव है, ठीक है। एंड इस and is free to slide up and down on two verticals metal guide C and D. ये फ्री टू स्लाइड है जी, ये मेटल गाइड है सी और डी, ये ऊपर नीचे इजीली स्लाइड कर सकती है। Wire C D is connected through the sliding contact to another wire. C D connect है जी sliding contact of another wire के, अनदर वायर जो ऊपर है जिसमें करंट है आई, बट ये करंट नीचे वाली वायर के अपोजिट डायरेक्शन में ऐसा लिखा जा रहा है ऊपर और दिखाया भी जा रहा है। Also carries current I opposite in direction to the current in wire A B. The mass per unit length of the wire C D is lambda. Lambda is the mass density, linear mass density. Per unit length का मास लैम्डा है, जितनी लेंथ का निकालना हो लैम्डा से मल्टीप्लाई कर देना। To what equilibrium height H will the wire C D rise? कह रहा वायर सी डी कितना ऊपर हाइट पे राइज करके रुक जाएगी, मतलब इक्विलिब्रियम में आ जाएगी, तो वो हाइट फाइंड कीजिए। अब ये हाइट कैसे फाइंड करूँ? पहली बात तो ऊपर क्यों जाएगी, कितना हाइट राइज क्यों करेगी? Because देखो नीचे वाली वायर में करंट राइट में है और ऊपर वाली वायर में करंट इसमें किसमें लेफ्ट में है। इन दोनों को देखूं तो इनमें करंट एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में है, नीचे राइट में जा रहा है I current, ऊपर वही I current left में जा रहा है, तो अपोजिट डायरेक्शन में करंट होता है तो रिपल्शन होती है। अब रिपल्शन होती है तो मतलब नीचे वाली वायर ऊपर वाली को रिपेल करेगी, यानी कि ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगी। अब जब ये इसको ऊपर की तरफ फोर्स लगा रही होगी तो कौन सी ऐसी चीज़ है जो इस फोर्स को बैलेंस करेगी? ये फोर्स होगी बी आई इंटू में एल। बी हो गया मैग्नेटिक फील्ड, आई हो गया इसका करंट और लेंथ एल हो गई मान लो इसकी लेंथ, किसकी? सी डी की, सी डी की लेंथ। इस फोर्स को बैलेंस कौन करेगा, या कहूँ ये फोर्स किसको बैलेंस करेगी? इसको बैलेंस करेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगने वाला क्या, एम जी, यानी कि वेट। वेट को बैलेंस करते हुए के लिए फोर्स लगेगी, ठीक है। वायर तब तक जो है, मेरी बात समझ पा रहे हैं, वायर तब तक स्लाइड करेगी जब तक कि अपवर्ड और डाउनवर्ड फोर्स बराबर नहीं हो जाती हैं। मतलब वायर एम जी की वजह से नीचे आ रही होगी। क्वेश्चन को समझिएगा, मैंने यहाँ रखा वायर एम जी की वजह से नीचे आ रही है, पर जैसे ही दोनों वायर के बीच का गैप कम हो रहा है, डिस्टेंस कम होने से ये फोर्स बढ़ रही है। ये फोर्स जो ऊपर वाली वायर पे लग रही है, तो एक टाइम ऐसा आएगा ये वायर वहीं पे जाके रुक जाएगी, ये और नीचे नहीं जाएगी। कितनी हाइट पे रुक जाएगी? मान लो एच पर, वही एच की वैल्यू निकालनी है, तो सिंपल सी बात है, at balance condition, at balance condition दो फोर्सेस को बैलेंस करना आसान क्वेश्चन है, बट बहुत सारा घुमा रखा है, ऐसा ही किया जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। कॉन्सेप्ट वही होता है आपका, बस घुमा के क्वेश्चन को लिख देते हैं। M G is equal to what, B I into L. What is the M mass क्या है जी, यूनिट लेंथ का मास है एल लेमडा। कितनी लेंथ का निकालना है, मैंने मान लिया था वायर की लेंथ कितनी है एल, मैंने ऐसा मान लिया था, तो एल लेंथ का मास हो जाएगा लेमडा इंटू एल, इंटू में क्या जी।
Is equal to B I L. मैं बी आई एल करने की बजाय मुझे ऑलरेडी पता है कि दो वायर के बीच की फोर्स का फॉर्मूला होता है, इसी लेक्चर में बताया भी है मैंने पहले और थ्योरेटिकली आप डिराइव भी करते हैं। दो पैरेलल करंट कैरिंग वायर अगर हों तो उनके बीच की फॉर्मूला क्या होता है, एक वायर दूसरे पर जो फोर्स लगाएगी, एक इन्फानाइट लॉन्ग वायर दूसरी वायर पर फोर्स क्या लगाएगी, mu naught upon four pi two I one into I two, by में दोनों के बीच का गैप मान लो वो गैप एच है, है ना। ये फोर्स पर यूनिट लेंथ का फॉर्मूला होता है, जितनी लेंथ पे निकालना है उस लेंथ को मल्टीप्लाई कर दो। तो हम डायरेक्टली ये बी आई एल करने की बजाय जो फोर्स ऊपर लग रही है, ये फॉर्मूला डिराइव यहीं से होके आता था, बी आई एल से ही, इसी से डिराइव होके ये फॉर्मूला आता है। लेकिन ये डायरेक्ट फॉर्मूला हम याद कर सकते हैं, हम डायरेक्टली लगा देते हैं ये formula mu naught upon four pi, है ना, two I one I two, दोनों में करंट सेम है, I into I, I square, by में डिस्टेंस कितना है एच। ये यूनिट, ये यूनिट लेंथ का फॉर्मूला है। आपको कितनी लेंथ पे निकालना है, आपको तो एल लेंथ पे निकालना है, तो एल को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो, एल को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो। हालांकि एल नहीं दिया था मैंने, बस एल लेंथ एज्यूम कर ली थी क्योंकि एल से एल कैंसिल होने वाला है। समझ गए किस तरह कैंसिल हुआ। इधर मास निकालने के लिए भी एल की नीड पड़ी, यूनिट लेंथ का मास था लैम्डा, एल लेंथ का कितना हो गया लैम्डा इंटू एल। ऐसे यूनिट लेंथ पर लगने वाली फोर्स थी ये, एल लेंथ पे कितनी होगी मल्टीप्लाई बाय एल, एल से एल कट गया, नथिंग एल्स, बस आपका जो है एच की वैल्यू यहाँ पे निकल कर आ गई है कितनी, म्यू नॉट आई स्क्वायर और बाय में क्या टू पाई लैम्डा जी। ये हमारा जो है वो आंसर आ गया है, सिंपल।